Very good morning, my dear kids. Yesterday we have discussed about moving and non-moving things. So this is chapter number 9. Today we will complete the remaining part of this chapter. प्यारे बच्चों, आज हम moving and non moving things जो हमने कल भी इसके बारे में डिस्कस किया था, आपको बताया था कि Moving things क्या होती हैं, Non moving things क्या हैं। आज इस चैप्टर का बचा हुआ पार्ट भी हम करेंगे। Moving थिंग का एक सिंपल सा एग्जांपल ये फ्लाइंग बर्ड, फ्लाइंग बर्ड उड़ती हुई चिड़िया, उड़ते हुए पंछी, ये Moving थिंग है। और ऐसे ही जो है ये केटल, केतली, चाय की केतली, ये Non moving थिंग, क्योंकि एक जगह जो वस्तुएँ, जो चीज़ें एक जगह रुकी रहती हैं वो Non moving की कैटेगरी में आती हैं। Now here how a non moving thing becomes movable. कैसे एक Non moving थिंग जो कि जैसे कि टेबल है, चेयर है, बुक है, साइकिल जो एक जगह है, इन चीज़ों को कैसे मूवेबल किया जा सकता है? तो बाय यूजिंग force, force का यूज करके, ताकत का यूज करके, अपने हाथ या पैर से कुछ चीज़ों को हम चलाते हैं। जैसे for example let's do an activity, एक एक्टिविटी करते हैं, ये आपको दिखाई गई है। This is a cycle, एक साइकिल है। Okay, first point, drive, drive a bicycle on the road, सड़क पर एक बाईसाइकिल चलाइए, ये मूवेबल हो गई। अभी जब ये साइकिल रेस्ट पोजीशन में है तो Non moving थिंग में है, और इसी को जब हम चलाते हैं तो ये Moving ऑब्जेक्ट या Moving थिंग इसको कहते हैं हम, right. Second, put the brake on it, और जैसे ही ये जो साइकिल चला रहा है, ये जैसे ही ब्रेक करेंगे, ब्रेक मारेगा साइकिल को, ब्रेक, साइकिल में ब्रेक मारेंगे तो क्या होगा? ऑब्जर्व व्हाट विल हैपन, देखिए क्या होता है, क्या होता है ब्रेक मारने पर, इस cycle will stop, it stop moving, चलना रुक जाता है। साइकिल को ब्रेक लगाने पर वो साइकिल रुक जाती है। तो हमने जैसे ही ब्रेक लगाया साइकिल रुक गई। तो इस एक्टिविटी से हमें पता चला कि कैसे एक Non moving things moving condition में आई, मूवेबल हुई और कैसे फिर से स्टॉप हो गई, ये force का यूज करके। तो हम यहाँ जो force वर्ड यूज हुआ है, force के बारे में क्लियर होना चाहिए आपको। What do you mean by force? Force किसको कहते हैं? पुश और pull an object is called force. धक्का देना, पुश मीन्स धक्का देना और पुल मीन्स खींचना। किसी चीज़ को खींचना या धक्का देना, इसको क्या कहा जाता है? Force. In other words, pulling और pushing on an object make it movable. Pushing और पुलिंग, किसी चीज़ को खींचना या धक्का देना, उसको मूवेबल करता है, उस चीज़ को मूवेबल बनाता है। For example look in this picture. इस पिक्चर में देखिए, ये आदमी इन चीज़ों को, ये जो इसके सामने टेबल पर चीज़ें हैं जो Non Moving things हैं, इनको अपने हाथों से पुश कर रहा है और वो सारी चीज़ें इधर शिफ्ट हो रही हैं। तो ये सारी चीज़ें force से मूवमेंट मूवेबल हो रही हैं और इस साइड में ये स्लिप हो रही हैं। तो ये this is activity by using force we shift a non moving thing. एक Non Moving thing को भी हम शिफ्ट कर सकते हैं, उसे मूवेबल कर सकते हैं, इधर उसकी पोजीशन चेंज कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट एक्सरसाइज वर्क, जो कि आपने, हमने question 1 to 3 yesterday complete कर लिए थे। Now this is question number 4। What is force? Pulling और pushing are called force. Pushing, pulling means खींचना और पुशिंग मीन्स धक्का देना। ये जो है पुलिंग और pushing is called force. Now tick the correct answer. अब आपको राइट आंसर पर टिक करना है। Okay, first when we apply force on opposite direction moving objects. कोई Moving ऑब्जेक्ट है, कोई साइकिल समझ लीजिए, आपका कोई फ्रेंड साइकिल चला रहा है और आप उसको अपोजिट डायरेक्शन में उसको खींचते हैं, यानी चलती हुई चीज़ को अपोजिट डायरेक्शन में आप खींच रहे हैं, तो क्या होगा? इट बिकम्स फास्टर। क्या वो और तेज हो जाएगी? यानी कि आप ये देखिए कि आपका कोई फ्रेंड साइकिल चला रहा है और आप पीछे से उसको अपनी तरफ खींचने लगे, साइकिल आगे जा रही थी लेकिन आप उसको पीछे अपनी तरफ खींच रहे हैं, तो उसकी स्पीड कम होगी या ज़्यादा होगी? बताइए। इट बिकम्स फास्टर यानी उसकी स्पीड तेज हो जाएगी? नहीं, नो। इट विल स्टॉप, ये एकदम से रुकेगा भी नहीं, तो क्या होगा? इट बिकम्स स्लो, उसकी स्पीड स्लो हो जाएगी और अल्टीमेटली स्टॉप हो जाएगी। लेकिन पहले क्या होगी? Slow, it becomes slow.
जैसे ही हम Moving ऑब्जेक्ट को अपोजिट डायरेक्शन में force अप्लाई करते हैं तो उसकी स्पीड स्लो हो जाती है, वो Moving स्पीड जो है Moving ऑब्जेक्ट की स्लो हो जाएगी। नंबर टू, Moving थिंग का एग्जाम्पल है <clears throat> इसमें से ट्री, माउंटेन, कार, इसमें से क्या राइट है? कार। कार एक Moving ऑब्जेक्ट, Moving कार को हम Moving ऑब्जेक्ट में रखते हैं। Non, non living, non moving thing, three options are here, bus, chair, train. तो answer is chair. Chair non moving thing जो कि एक जगह है, अपनी एक जगह ही रहती है चेयर, जब तक कि हम उसको force ना लगाएँ, राइट। So do this question in your notebook. Next question is what happens when. What happens when क्या होता है? हैपन्स मीन्स होता है, जब, व्हेन मीन्स जब, you pull the bag towards you, तुम बैग को, यानी आपका स्कूल बैग है उसको क्या कर रहे हो? पुल यानी खींच रहे हो अपनी तरफ। जब आप बैग को, कोई भी बैग है उसको अपनी तरफ खींचेंगे तो क्या होगा? The bag slips towards you, bag जो है आपकी तरफ खिसक जाएगा। आप force अप्लाई कर रहे हैं, पुल कर रहे हैं उसको, तो वो क्या है? टूवर्ड्स मतलब टूवर्ड्स अस, हमारी तरफ, अपनी तरफ जो आप खींच रहे हैं उसको बैग जो है वो आपकी तरफ स्लिप हो जाएगा। स्लिप यानी खिसकना। And number two, pushing the door, दरवाजे को धक्का देना। पुशिंग मीन्स धक्का देना, पुशिंग धक्का देना, डोर। जब आप डोर को धक्का देते हैं तो क्या होगा? द डोर ओपन्स, दरवाज़ा खुल जाएगा। समझ लीजिए आप कहीं बाहर से अपने घर में आए और दरवाजे को आप पुश कर रहे हैं तो वो दरवाज़ा क्या होगा? डोर ओपन्स, दरवाज़ा खुल जाएगा, राइट। तो ये है आपका व्हाट हैपन्स व्हेन, इसको भी आप नोटबुक में कर लीजिएगा। Next, draw the picture of moving and non moving thing. एक Moving थिंग, Moving थिंग के एग्जाम्पल आपको पता है, एरोप्लेन, कार, बस, रिक्शा और कोई भी एनिमल लाइक फिश। ये फिश का डायग्राम है, ये Moving थिंग है। और Non moving थिंग में क्या आ गया? Toothbrush, book, table, chair, pen, pencil, ये क्या है? Non moving things. तो Non moving things में जैसे कि ये टूथब्रश बना है, इसका डायग्राम आप ड्रॉ करेंगे, एक Moving और एक Non moving थिंग आप कॉपी में ड्रॉ करेंगे, colourful diagram, right. Thank you for watching this PPT. Do these questions. Now our chapter 9 is completed. If you have any question, कोई भी क्वेश्चन अगर आपका chapter 9 में है तो आप मुझे फ़ोन करके मेरे से बात कीजिए, पूछिए। Nine seven one nine two nine double zero seven four, इस फ़ोन नंबर पर आप मेरे से बात कीजिएगा। Thank you and have a nice day.